दोस्तों अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप Aadhar Card Se Phonepe account create कर सकते हैं। फ़ोनपे में आप बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं, फ़ोनपे में आप यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं, सिर्फ दोस्तों आप आधार कार्ड की मदद से, जिसमें दोस्तों आप फ़ोनपे में दोस्तों आप किसी को भी पैसा भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा कि आप Aadhar Card Se Phonepe account कैसे बना सकते हैं, फ़ोनपे में आप कैसे बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं, फ़ोनपे से आप पैसा ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं सिर्फ आधार कार्ड की मदद से। तो आइए फटाफट जान लेते हैं। तो दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को आप लाइक करें और कमेंट में आप दोस्तों आधार टाइप करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। फ़ोनपे एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोगों को फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। वहां से दोस्तों अगर आप फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो आप लोगों को हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक बोनस भी मिल जाएगा। तो फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद फ़ोनपे एप्लीकेशन को आप लोगों को ओपन करना है। जैसे दोस्तों आप फर्स्ट टाइम फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका मोबाइल नंबर इंटर करना है, जो मोबाइल नंबर आपका बैंक अकाउंट से लिंक है। मोबाइल नंबर इंटर करते ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा और ओटीपी से यहाँ पर आप लोग लॉगिन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं पहले भी लॉगिन कर चुका हूँ, इसके लिए दोस्तों मैं फॉरगेट ऑफ पासवर्ड के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर दोस्तों लॉगिन विथ ओटीपी के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे मेरा मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा और यहाँ पर ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा, जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मेरा दोस्तों फ़ोन पे में दोस्तों वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों कुछ परमिशन मांगेगा जिसे यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप अलाउ करते हैं इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकल कर आ जाएगा। फिर से कुछ परमिशन मांगेगा जिसे आप लोगों को अलाउ करना है। नीचे do it later के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर आपका फ़ोनपे अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, जो कि दोस्तों जैसे ही आपका फ़ोनपे अकाउंट क्रिएट हो जाता है इसमें आप लोगों को अपना बैंक अकाउंट को ऐड करना पड़ता है। तो बैंक अकाउंट को ऐड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रोफाइल का आइकन, प्रोफाइल के आइकन पर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर बैंक अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा, बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर ऐड न्यू बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ से दोस्तों अपना बैंक अकाउंट को ऐड करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोगों को देख यहाँ पर आप लोगों को सभी बैंक का नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिस्ट आ चुका है, जिसमें दोस्तों आप अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक को ऐड करूंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पंजाब नेशनल बैंक, इस बैंक के ऊपर हम जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर मेरा बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा सक्सेसफुली। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रीसेट पिन, जो कि दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन आएगा सेट पिन। आप लोगों को दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आप लोग लाइव प्रूफ देख सकते हैं, आधार कार्ड का ऑप्शन आ चुका है, नीचे डेबिट कार्ड एटीएम कार्ड का भी ऑप्शन आ चुका है। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बताया हूं कि आप आधार कार्ड से फ़ोनपे अकाउंट को बना सकते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को आधार कार्ड के ऊपर टिक करना है, प्रोसीड के ऊपर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आधार कार्ड को वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर अपना आधार कार्ड का फर्स्ट का छः अंक यहाँ पर आप लोगों को इंटर करना है और प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। जो कि दोस्तों मैं यहाँ पर अपना आधार कार्ड का फर्स्ट का छः अंक इंटर करके प्रोसीड के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर परमिशन आएगा, परमिशन को अलाउ देंगे। इसके बाद दोस्तों मेरा आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसमें एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर आप लोगों को फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद नीचे सही वाला आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपके बैंक द्वारा एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर। ओटीपी को यहाँ पर आप लोगों को फिल करना है, नीचे सही वाला आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको एक नया यूपीआई पिन बना लेना है। और इसके बाद कंफर्म करने के लिए दोस्तों दोबारा यहाँ पर आपको एक पिन को इंटर करना है। उसी पिन को इंटर करने के बाद नीचे सही वाला आइकन पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। इतना करते ही दोस्तों आपका बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकल कर आ चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप किसी का भी मोबाइल भी रिचार्ज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टू मोबाइल नंबर, यहाँ पर टू बैंक यूपीआई आईडी। यहाँ पर दोस्तों आप किसी का भी मोबाइल नंबर पर भी पैसा सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपके कॉन्टैक्ट में जितने भी नंबर है यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को सर्च कर लेना है, या दोस्तों यहाँ पर आप लोग न्यू मोबाइल नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोगों को मोबाइल नंबर टाइप भी कर लेना है और यहाँ से दोस्तों आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर दोस्तों पैसा ट्रांसफ़र करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर एक नंबर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं एक रुपया यहाँ पर सेंड कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक रुपया इंटर कर लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों पे के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों यूपीआई पिन इंटर करने का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि दोस्तों मैं यहाँ पर यूपीआई पिन इंटर करके यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैं पैसा ट्रांसफर कर देता हूँ। सक्सेसफुली मेरा पैसा ट्रांसफर हो चुका है। जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप यहाँ से पैसा भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी का भी मोबाइल नंबर पर। अगर दोस्तों किसी का बैंक अकाउंट पर पैसा ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए दोस्तों यहाँ से आप लोगों को बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टू बैंक यूपीआई आईडी, आप लोगों को इस ऑप्शन पर क्लिक करना है।
यहाँ पर दोस्तों आपको ऐड बैंक का ऑप्शन मिलेगा, ऐड बैंक अकाउंट, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करना है। बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर इंटर करना है, आईएफएससी कोड इंटर करना है। नेक्स्ट के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पर अमाउंट इंटर करके यहाँ से आप पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं किसी का भी बैंक अकाउंट पर। दोस्तों अगर आप लोगों को किसी का भी क्यूआर कोड पर पैसा ट्रांसफर करना है तो ऊपर में आप लोग देख सकते हैं स्कैनर का ऑप्शन, इस ऑप्शन पर क्लिक करके किसी का भी क्यूआर कोड पर पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ से आप अपना बैंक का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चेक बैंक बैलेंस, यहाँ पर आप लोग क्लिक करके यहाँ से आप अपना बैंक बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ से आप अपना मोबाइल भी रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मोबाइल रिचार्ज, यहाँ पर आप लोग क्लिक करके यहाँ से दोस्तों आप अपना मोबाइल भी रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को मोबाइल नंबर इंटर करना है, यहाँ पर प्लान को सेट करना है और इसके बाद यहाँ से आप मोबाइल भी रिचार्ज कर सकते हैं। जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप आधार कार्ड से फ़ोन पे अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं, बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं, यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं और यहां से आप कुछ इस प्रकार से पैसा भी ट्रांसफर कर सकते हैं, सिर्फ दोस्तों आप आधार कार्ड के मदद से। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।